Sirshree द्वारा नया संदेश, New Wisdom Series for True Progress in Life.
आप सबको शुभेच्छा, happythoughts.
चार पाँच साल से कोशिश कर रहा था, मतलब ऐसा हुआ कि अभी ये साल अपना फिक्स है करके बोला गया था, लेकिन कुछ लोगों ने मतलब ऐसे, अ, मेरे खिलाफ ये करके वो छीन लिया।
हाँ।
तो उसमें, उसमें से बाहर आना नहीं हो रहा है। एक दो महीने हो गए उसमें, उसमें से बाहर आना नहीं हो रहा है।
हाँ। हम्म।
वो वही।
हाँ हाँ ठीक है। तो देखो, जीवन जिंदगी की बात चल रही थी, उसमें एक इम्पोर्टेंट बात हर एक को ध्यान रखनी चाहिए कि जो मेरा है वो जा नहीं सकता, जो चला गया वो मेरा था नहीं, जो चला गया वो मेरा था नहीं, और जो मेरा है वो जा नहीं सकता। यानी कुदरत कैसे काम कर रही है। आपके साथ रिश्तेदार हैं Sirshree, उनके लिए भी आपको बोलते हैं कि वो अमानत है, वे अमानत हैं। आपके पास जो भी दिख रहा है आपके पास है वो अमानत है। अमानत है यानी कैसा, आपको दिया गया है, इसका उपयोग करो, इसका उपयोग करो। और जब समय आया उसको ले जाने का, तो आप कैसे dhanyawad के भाव में ग्रेसफुली विदा करते हो। तो जो आपका है वो जाएगा नहीं कहीं, वो जा सकता नहीं है, कोई छीन सकता नहीं है। यानी आपका अनुभव, आप उसको, उस अनुभव को कोई छीन नहीं सकता। और जो चला गया वो आपका था नहीं। जब आप ये सोचते हो ना, वो एक अमानत थी, रखी हुई थी, समय आया वो चीज़ चली गई, तो फिर उसमें आप कैसे जीवन जीते हो। ऐसी जो बातें होती है ना, वो चिपक नहीं जाती है दीवार पर। जैसे कहा ना, कोई गोबर मारकर गया तो वो चिपका रहता है जब तक सूखता नहीं है श्रवण की हवा से। जब सूख जाता है तो गिर जाता है। तो आप ये समझ रखो कि जो आ, जो चला गया, मतलब कोई आपकी मंदिर में आप अंदर गए, बाहर से चप्पल कोई लेकर गया, तो आप कैसे लोगे उसको? आप दुखी रहने वाले हो, मेरी चप्पल कोई लेकर गया, या जो आपका है तो आपके पास आने ही वाला है, आपके लिए कोई और चप्पल शोरूम में इंतज़ार कर रही है। <laughs> जो ले गया वो आपका था नहीं। तो आप कैसे इसको देखोगे? आपको वो द्वार खोलना है या उस द्वार को ढूंढ लेना है।
आपको द्वार ढूंढ लेना है। शशि ने एक एग्जाम्पल करके बताया आपको कि आप खुशी में आ जाओ, पहले जो भी हो गया ना उसको पकड़कर दुखी मत रहो।
इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, साथ ही अपने अभिप्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे happythoughts tejgyan और Sirshree Tejgyan चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।